क्या tejashwi yadav ने BJP को तोड़ दिया है? क्या tejashwi yadav ने अपनी रणनीति से bihar में nda की जमीन को खिसका दिया है? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. 2024 lok sabha chunav की सरगर्मी काफी ज्यादा तेज हो गई है। तमाम राजनीतिक पार्टियां लगातार ताबड़तोड़ रैलियां कर रही हैं, जनसभाएं को संबोधित कर रही हैं, आम जनता के बीच जा रही हैं। कुछ राजनीतिक पार्टियां अपने पुराने कामों को याद दिलवा रही हैं, तो कुछ राजनीतिक पार्टियां आने वाले दिनों में क्या काम करेंगी उसको लेकर बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं। लेकिन अगर हम bihar की बात करें और bihar में एक तरफ जहां सरकार nda की है और विपक्ष में इंडिया अलायंस है, tejashwi yadav नेता प्रतिपक्ष के रूप में हैं और tejashwi yadav जिस तरीके से अपनी रणनीति सेट कर रहे हैं वो काबिले तारीफ भी बताई जा रही है। दरअसल आपको बता दें कि bihar की वैशाली लोकसभा सीट से RJD के उम्मीदवार बाहुबली munna shukla के नामांकन के दौरान BJP के कई नेता कार्यकर्ता भी शामिल हो गए। इस क्षेत्र का सियासी पारा गरमा गया है। BJP भी हरकत में आ गई है। BJP के जिला अध्यक्ष रंजन कुमार ने munna shukla के नामांकन में शामिल होने वाले पार्टी के पदाधिकारियों के खिलाफ एक्शन ले जाने की बात कही है। बाहुबली नेता munna shukla ने मंगलवार को मुजफ्फरपुर के वैशाली लोकसभा सीट पर नामांकन किया। उनकी नामांकन रैली में BJP जिला मीडिया प्रभारी साकेत शुभम, मोर्चा प्रभारी रविरंजन शुक्ला, आलोक राज और नगर विधानसभा के मंडल अध्यक्ष अमित रंजन समेत कई कार्यकर्ता भी शामिल हुए। ये जानकारी BJP के जिला अध्यक्ष रंजन कुमार ने दी। गठबंधन धर्म का पालन नहीं करने के लिए बुधवार को सभी नेताओं को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया। साथ ही साथ इन सब के फिलहाल मीडिया से बातचीत और चुनावी अभियान में किसी तरह की गतिविधियों में शामिल होने पर भी रोक लगाई जाएगी। रंजन ने कहा, महागठबंधन समर्थित उम्मीदवार munna shukla के नामांकन के दौरान मुजफ्फरपुर क्लब में एक रैली की आयोजित की गई, जिसमें BJP के कुछ प्रमुख कार्यकर्ता भी शामिल होने की जानकारी मिली। बता दें, वैशाली लोकसभा सीट पर छठे चरण में 25 मई को वोटिंग होनी है। इस सीट पर नामांकन की प्रक्रिया जारी है। लालू यादव की पार्टी RJD ने इस बार भूमिहार जाति के बाहुबली munna shukla को कैंडिडेट बनाया है। उनका मुकाबला nda समर्थित लोजपा रामविलास की वीणा देवी से है। वीणा देवी इस सीट पर मौजूदा सांसद भी हैं। तो आप देख सकते हैं munna shukla के नामांकन में BJP के कई कार्यकर्ता शामिल हुए। जब इस बात की जानकारी BJP तक पहुंची तो BJP ने अब एक्शन लिया है। अब देखना होगा कि munna shukla के लिए जो BJP के कार्यकर्ता शामिल हो गए हैं उस पर BJP ने जो एक्शन लिया है तो उस पर उनका क्या रिएक्शन होने वाला है, क्योंकि 2024 lok sabha chunav जो है वो बेहद ही गर्म नजर आ रहा है। एक तरफ जहां तमाम राजनीतिक पार्टियां में लगातार उथल-पुथल की खबरें आ रही हैं, कुछ राजनीतिक दल में बड़े नेता उनका साथ छोड़ रहे हैं तो कुछ राजनीतिक दल में पुराने साथी वापस आ रहे हैं।
अब देखना होगा कि munna shukla के नामांकन के दौरान जितना उन्हें समर्थन मिला है वो उनके वोटिंग वाले दिन उन्हें मिलता है या नहीं, और इसका फैसला तो 4 जून को किया जाएगा।